इस गर्मी में आप लोगों को अपने खेतों में करना एक छोटा सा काम। अगर आप लोग ये काम कर देते हैं तो उसके बाद जो फसल उस खेत में आप लोग लगाने जाएंगे, जो उसका उत्पादन होता है यह बढ़ जाएगा। उस फसल में फंगस कम लगेगी, कीट कम लगेंगे, जिसकी वजह से अपने खेतों में आप लोगों को फंगिसाइड और कीटनाशक का सहारा बहुत ही कम या नाम मात्र का लेना पड़ेगा और जो आपकी लागत है यह भी कम होगी। वहीं पर आप लोगों को उत्पादन और मुनाफा बढ़ा हुआ मिलेगा। तो वह काम कौन सा है, इसके लिए वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आप लोग इस प्रक्रिया को अच्छे से समझ पाएँ और आप लोग अपने खेतों में करके इसका फ़ायदा अच्छे से उठा पाए। पहले के समय में आप लोग देखते थे कि जो किसान भाई हुआ करते थे ये हल और बैल की सहायता से खेती किया करते थे और उस दौरान जब खेतों में गेहूं कट जाते थे तो किसान खेतों की jutayi करके गहरी, उसके बाद खेत को वैसे ही छोड़ दिया करते थे। अब जानते हैं इससे फ़ायदा क्या होता था। देखिए, जब आप लोग अपने खेतों की गर्मी के मौसम में गहरी jutayi कर देते हैं तो उससे होता यह है कि जो आपकी मिट्टी में ऑक्सीजन है यह बढ़ जाती है और इसके साथ साथ जो सूर्य से रोशनी आती है तेज, इससे जो आपकी फंगस होती है यह समाप्त होने लगती है और जो कीट अंदर अंडे बच्चे दिए रहते हैं यह भी ख़त्म हो जाते हैं। इसके साथ ही साथ जो घास के बीज या दूब या मोथा की जो बीज होती है वह भी सूख जाती है। इसकी वजह से जो घास होती है यह भी आपके खेतों में कम उगती है। तो जब पहली बारिश होती है, बारिश के बाद आप लोग देखते होंगे कि आपके खेतों में सौंधी सौंधी सी खुशबू आती थी, लेकिन आज के समय में नहीं आती है। कारण यह है कि आज के समय में जो किसान है आसान सा काम करने लगे हैं, जैसे डीएपी यूरिया का सहारा ले लिए, अब इसको अपने खेतों में डाल दिए, उत्पादन वैसे का वैसा मिल रहा है। लेकिन ठीक है, आप ये जो कर रहे हैं उसको कीजिए, लेकिन अगर आप लोग ये काम करते हैं तो आपकी मिट्टी में ऑक्सीजन बढ़ जाती है। अब ऑक्सीजन बढ़ने से होता ये है कि आपकी मिट्टी भुरभुरी बनी रहती है। जब मिट्टी भुरभुरी रहेगी तो आपकी जो फसलें होती है उनकी जड़ों का जो विकास होता है ये ज़्यादा होता है। अब जब जड़ों का विकास ज़्यादा होगा तो ऐसे में मिट्टी से पोषक तत्व पौधा बहुत ज़्यादा खींच पाएगा, उसका विकास अच्छे से होगा, उसमें फल फूल सब कुछ अच्छे से आएगा। इसके साथ साथ जो फंगस पनप रही है, कीट पनप रहे हैं, वह भी समाप्त हो जाते हैं। तो आप लोगों को करना क्या है, देखिए सामान्यतः जब गेहूं की कटाई हो जाती है तो उसके बाद आप लोग अपने खेतों की एक बार अच्छे से सिंचाई कर दीजिए। अब सिंचाई करने से होगा ये कि जो कुछ बीज रहेंगे वह अंकुरित हो जाएंगे। अब अंकुरित हो जाएंगे तो पाँच छः दिन बाद उसकी jutayi होनी है, तो jutayi आपको करनी किससे है? देखिए, आप लोगों को रूटावेटर से jutayi नहीं करनी है। रूटावेटर से अगर आप लोग jutayi करते हैं तो आप लोगों को फ़ायदा होने की जगह पे नुकसान हो जाएगा। इसका कारण यह है कि रूटावेटर से जो मिट्टी होती है यह भुरभुरी हो जाएगी और गर्मियों में जब पछुआ या पुरुआ हवाएं चलेंगी तो वह मिट्टी उड़ने लगेगी धूल के रूप में। तो ऐसे में जो आपके मिट्टी का उपजाऊपन है यह काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा। तो इस वजह से रूटावेटर से तो आपको jutayi नहीं करनी है। तो अब करनी किससे? देखिए, अगर आप लोगों के पास m b plough है तो आप लोग उसकी सहायता से अच्छे से jutayi कीजिए, यह सबसे बेस्ट रहेगा।
काफ़ी किसान भाइयों के पास m b plough नहीं होगा, तो अगर m b plough नहीं है तो cultivator से आप लोग गहरी jutayi कर दीजिए। अब अगर आप लोग ये काम कर देते हैं तब की परिस्थिति में जो आपका खेत होता है वह जो सूर्य से आने वाली रोशनी होती है उसको अपने अंदर आकर्षित करने लगता है, फंगस ख़त्म होने लगती हैं, कीट के बच्चे ख़त्म होने लगते हैं और आपकी मिट्टी में जो ऑक्सीजन है यह बढ़ जाती है। आपकी मिट्टी में जो पानी सोखने की क्षमता होती है यह भी बढ़ जाती है और आपके मिट्टी में बारिश के समय आप लोग देखेंगे एक सौंधी सी खुशबू आने लगती है। तो यह काम वैसे तो आप करते हैं जब आपको खरीफ के मौसम में फसल लगानी होती है, लेकिन वही काम आप लोग पहले ही कर लीजिए। जब पहले कर लेंगे तो ये फ़ायदा आप लोगों को बहुत ही बढ़िया मिलेगा। तब जब आप गोबर की खाद या फिर रासायनिक खाद डालते हैं तो आप लोगों को कहीं बढ़ करके रिजल्ट मिलता है। तो अगर आप लोग इस गर्मी में खेत खाली छोड़े हुए हैं तो अभी भी समय है, आप लोग जा कर के ये काम कर लीजिए और जो आपकी मिट्टी का स्वास्थ्य है उसको बेहतर कीजिए, उसमें कीट और फंगस को ख़त्म कीजिए। अगर आप लोग ये काम करते हैं तो आप लोगों को क्या-क्या फ़ायदे होते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और ऐसी ही वीडियो पाने के लिए हमें यूट्यूब पे हैं तो Subscribe कर लीजिए और फेसबुक पे अगर आप लोग देख रहे हैं तो फॉलो करना ना भूलें।